हेलो फ्रेंड्स ग्यानी स्टूडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है उमेद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे दोस्तो यदि आप मेरे चनल से जुगना चाहते हैं तो नीचे दिए रट कलर के सब्सक्राइब बेटन पर क्लिक करना बिलकुल न भूले दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि यदि आपके लीवर में सुझा न जाती हैं तो फिर इसके पीछे कौन-कौन से कारण हो सकते हैं और साथ ही यदि आपको इन वजह से आपके लीवर में सुझा न आती है तो फिर आप कौन से हैपेटाइटिस के सि सिकार हो सकते हैं जिया दोस्तों हेपेटाइटेस जो होता है वह लीवर से संबंदित एक विमादी होती है जिसमें कि आपके लीवर में सुझाना जाती है तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि किन कारणों से आपके लीवर में सुझाना जाती है और यदि आपके लीवर में इन क है तो फिर आप Hepatitis A के सिकार हो सकते हैं दोस्तों वैसे तो Hepatitis जो होते हैं वे 5 तरह के होते हैं A B C D और E अब हम दूसरे नमपर पर यह दी बात करें तो दूसरी दूसरा जो कारण हो सकता है आपकी लीवर में सूजन आने का वह हो सकता है संक्रामक रग्त या किसी दूसरे द्रब्य पदार्थों के संपर्क में आने से यदि आपका लीवर इस कारण से सूजन से क्रशित होता है तो फिर आप Hepatitis B के सिकार हो सकते हैं यदि हम तीसरे कारण की बात करें तो वह होता है HCV याने Hepatitis C वाइरस इसके कारण होता है और संक्रामित खोन या इंजेक्शन का इस्तिमाल यदि आपको इस तरह कोई इंजेक्शन लगा है तो आप Hepatitis C के सिकार हो सकते हैं और लीवर में सूजन का एक यह कारण भी हो सकता है यदि हम चौथे नमबर पर बात करें तो डी वाइरस के कारण यह हो सकता है जो पहले से ही हुआ होने का हुई लीवर में शूजन है तो आपको मैसी हेस के संक्रमक का कारंग होता है लुषन होने की स्धिती में यह जो कंदिशन होते हैं आपके लिए टिपिकल्ट हो सकती है इसके लाव पांच आपका लिए यह हो सकता है कि अधिकतर प्रदूसित जल या भोजन से फैलता है और यदि हम अन्य कारणों की बात करें तो मत्यपान विसेली दवाएं और आटो एम्म्यून डिसीज के कारण भी व्यक्ति के लीवर में सूजन आ सकती है और यदि आपके लीवर में इस वज़ए से सूजन आती है तो आप हैपेटाइटिस E के सिकार हो सकते हैं तो दोस्तों यह थी चोटी सी जानकारी उम्मीद करते हो आपको पसंद आई होगी यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और वैल आइकन को भी दबाईए ता से पहले आपके पास तक पहुँच चके